अपनी संतानों को सबी कष्टों से मुक्ती दिलाने वाली संकष्टी गणेश चतूर्थी का वरत माग कृष्ण पक्ष चतूर्थी यानि की आज के दिन मनाया जाएगा मन की स्वामी चंद्रमा और बुधी के स्वामी गणेश जी के संयोग के परिणाम सुरू इस चतुर्थी व्रत को करने से मानसिक शांती कार्य में सफलता, प्रतिष्ठा में व्रिधी और घर की नकारात्मक पूर्जा दूर होती है इस दिन किया गया व्रत और पुजा पाठ परिवार में सुक और शांती लेकर आता है। इस दिन कुछ उपायों को करने से रिधी सिधी के दाता गणेश जी आप पर प्रसन होते हैं। तो कौन से हैं ये उपाये इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे। आज के दिन सुबह स्नान आधिकर के व्रत का संकल्प लेकर व्रती सुर्योदय से चंद्रोदय काल तक नियम पूर्वक रहें। दोपहर में लकडी के पाठे पर लाल या पीला कपला बिच्छा कर इशान कोड में मिट्टी के गणेश वा चौत माता की तस्वीर स्थापित कर रोली, मोली, अक्षत, फलफूल, शमी पत्र, दुर्वा आधि से विधी पूर्वक पूजन करें। तदू प्रांथ, मोदक तथा गुड में बने हुए तिल के लड़ू का नयवेद्य अरपड करें। और आर्ती कर चौत माता की कहानी सुने। महिलाएं कहानी सुनने के बाद सूर्य देव को तामबे के लोटे में लाल चंदन, लाल पुष्प, चावल, तिल और गुल डालकर ओम, घृणी, सूर्याय, नमह बोलकर अर्ग दें। अर्ग देने के बाद उसी स्थान पर खड़े होकर सूर्य देव की तीन परिक्रमा करे ऐसा करने से भगवान सूर्य सुख सौभागि प्रदान करते हैं। इसके उपरान शायंकाल में चंदरोदय होने पर लोटे में शुध जल भरकर उसमें लाल चंदन, कुष्प, पुष्प, अक्षत, आधी डालकर चंद्रमा को इस मंत्र के साथ अर्ग दें। मेरा दिया हुआ यह अर्ग स्विकार कीजिए। चंद्रमा को इह दिव्य तथा पाप नाशक अर्ग दे कर परिवार की कुषल्टा की प्राफना करें। शास्त्रों के अनुसार इस दिन गुड और तिल का थिलखुटा बना कर उसे दान करना चाहिए। व्रत करने वालों क चांदी का दान और दस्वा शकर का दान करें। ऐसा करके प्राणी, दुख दारिद्य, कर्ज, रोक और अपमान के विश्व से मुक्ति पा सकता है। आज के दिन गाय और हाथी को गुड खिलाने से अकाल मृत्यु का धै नहीं रहता। संकष्टी चतूर्थी के दिन विद्यार्थी ओम गंगर्पते नमह का 108 बार जब करके प्रखर भुद्धी, उच्च सिक्षा और गणेशी की क्रिपा पा सकते हैं। ओम एक दंताय विग्नहे, वक्रतुंडाय धीमही, तन्नो दंतिह प्रचो उदया। इस मंत्र का जब कर जीवन के सभी संकटों और कार्य बाधाओं से मुक्ति पाई चा सकती हैं। अगर आपको यह जानकारी पसंद आए, तो हमारे फेस्बुक पेज़ पर लाइक करें और योट्यूब पर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।